C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-7 की Ganit की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। Adhyay-14, Sammiti, पृष्ठ 286। 14.3 Ghuran Sammiti. जब घड़ी की सुइयाँ घूमती हैं तो आप क्या कहते हैं? आप कहते हैं कि ये घूर्णन यानी रोटेट कर रही हैं। घड़ी की सुइयाँ केवल एक ही दिशा में घूमती हैं। यह घूमना एक बिंदु के चारों ओर होता है जो घड़ी के पटल यानी फेस का केंद्र है। घड़ियों की सुइयाँ जिस दिशा में घूमती हैं वह घूर्णन यानी रोटेशन दक्षिणावर्त यानी क्लॉकवाइज घूर्णन कहलाता है। अन्यथा घूर्णन वामावर्त यानी एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन कहलाता है। छत के पंखे की पंखुड़ियों के घूर्णन के बारे में आप क्या कह सकते हैं? क्या ये दक्षिणावर्त दिशा में घूमती हैं या वामावर्त दिशा में घूमती हैं, अथवा क्या ये दोनों दिशाओं में घूमती हैं? यदि आप साइकिल के एक पहिए को घुमाते हैं तो वह घूर्णन करता है। यह दोनों ही दिशाओं अर्थात दक्षिणावर्त और वामावर्त दिशाओं में घूर्णन कर सकता है। एक दक्षिणावर्त घूर्णन और दो वामावर्त घूर्णन में से प्रत्येक के लिए तीन उदाहरण दीजिए। जब कोई वस्तु घूर्णन करती है तो उसके आकार और माप में कोई परिवर्तन नहीं होता है। घूर्णन उस वस्तु को एक निश्चित बिंदु के चारों तरफ घुमाता है। यह निश्चित बिंदु Ghuran ka Kendra यानी सेंटर ऑफ रोटेशन कहलाता है। पृष्ठ 287। घड़ी की सुइयों के घूर्णन का केंद्र क्या है, इसके बारे में सोचिए। घूर्णन के दौरान घूमे गए कोण को Ghuran Kon यानी एंगल ऑफ रोटेशन कहते हैं।
आप जानते हैं कि एक पूरे चक्कर में 360 डिग्री का घूर्णन होता है। एक एक आधे या अर्ध चक्कर और दो, एक चौथाई चक्कर के घूर्णन कोणों के क्रमशः क्या माप हैं? एक अर्ध चक्र का अर्थ 180 डिग्री का घूर्णन है तथा एक चौथाई चक्कर का अर्थ 90 डिग्री का घूर्णन है। जब बारह बजते हैं तो घड़ी की दोनों सुइयाँ एक साथ होती हैं। तीन बजने तक मिनट की सुई तो तीन पूरे चक्कर लगा लेती है, परंतु घंटे की सुई केवल एक चौथाई चक्कर ही लगा पाती है। छह बजे की उनकी स्थितियों के बारे में आप क्या कह सकते हैं? क्या आपने कभी कागज़ की हवाई चक्री या फिरकी यानी पेपर विंड मिल बनाई है? आकृति में दिखाई गई कागज़ की हवाई चक्री सममित दिखाई देती है। आकृति चौदह दशमलव एक एक। परंतु आपको इसकी कोई सममिति रेखा प्राप्त नहीं होती है। इसको किसी प्रकार से मोड़ने पर भी दोनों आधे भाग संपाती नहीं होंगे। यदि आप इसके केंद्र यानी बीच वाले स्थिर या निश्चित बिंदु के परित 90 डिग्री के कोण पर घुमाएँ तो आप देखेंगे कि हवाई चक्री का आकार आकृति चौदह दशमलव एक एक की स्थिति के अनुसार पहले जैसा ही है। हम कहते हैं कि चक्री में एक Ghuran Sammiti यानी रोटेशनल सिमेट्री है। एक पूरे चक्कर में ऐसी चार स्थितियाँ हैं 90 डिग्री 180 डिग्री 270 डिग्री और 360 डिग्री के कोणों पर घुमाने या घूर्णन करने पर जब चक्री पहले जैसी ही दिखती है। आकृति चौदह दशमलव एक दो। यहाँ चार अलग-अलग आकृतियाँ दी गई हैं जो एक चक्री के घूर्णन को दर्शाती हैं। हर एक में चक्री पहली स्थिति के मुकाबले 90 डिग्री के कोण पर घूमी हुई दिखती है। इसी कारण हम कहते हैं कि चक्री में क्रम चार यानी ऑर्डर फोर की Ghuran Sammiti है।
Ghuran Sammiti का एक और उदाहरण देखिए। एक वर्ग पर विचार कीजिए जिसका एक कोना या शीर्ष P है। आकृति चौदह दशमलव एक तीन। आइए इस वर्ग के केंद्र को X से अंकित करके इसके परित इस वर्ग को एक चौथाई चक्कर पर घुमाएँ। आकृति चौदह दशमलव एक तीन में वर्ग के इस घुमाने को पाँच अलग-अलग चरणों से अंकित किया गया है। प्रत्येक चरण में ये वर्ग अपने केंद्र X के परित एक चौथाई चक्कर लगाकर 90 डिग्री घूमता है। पृष्ठ दो सौ अट्ठासी। आकृति चौदह दशमलव एक तीन एक इसकी प्रारंभिक स्थिति है। केंद्र के चारों ओर 90 डिग्री घुमाने पर आकृति चौदह दशमलव एक तीन दो प्राप्त होती है। अब बिंदु P की स्थिति को देखिए। वर्ग को पुनः 90 डिग्री के कोण पर घुमाइए, यानी घूर्णन दीजिए। आपको आकृति चौदह दशमलव एक तीन तीन प्राप्त होती है। इस प्रकार जब आप वर्ग को चार एक चौथाई चक्कर घुमा देते हैं तो वह अपनी प्रारंभिक स्थिति पर आ जाती है। अब यह आकृति चौदह दशमलव एक तीन एक जैसी ही दिखती है। इसे P द्वारा ली गई विभिन्न स्थितियों से देखा जा सकता है। इस प्रकार एक वर्ग में उसके केंद्र के चारों ओर क्रम चार की Ghuran Sammiti होती है। ध्यान दीजिए कि इस स्थिति में एक, Ghuran ka Kendra वर्ग का केंद्र है। दो, घूर्णन का कोण 90 डिग्री है। तीन, घूर्णन की दिशा दक्षिणावर्त है। चार, Ghuran Sammiti का क्रम चार है। प्रयास कीजिए। एक, ए, क्या अब आप एक समबाहु त्रिभुज के लिए Ghuran Sammiti के क्रम को बता सकते हैं? आकृति चौदह दशमलव एक चार। यहाँ चार चरणों में इस समबाहु त्रिभुज का घूर्णन दर्शाया गया है। इसमें 120 डिग्री का कोण भी स्पष्ट नजर आता है।
बी, जब उपरोक्त त्रिभुज को उसके केंद्र के परित यानी चारों ओर 120 डिग्री के कोण पर घुमाया जाता है तो कितनी स्थितियों में त्रिभुज स्थिति के अनुसार पहले जैसा ही लगता है। दो, निम्नलिखित में से कौन से आकारों आकृति चौदह दशमलव एक पाँच में अंकित बिंदु के परित यानी चारों ओर Ghuran Sammiti है। यहाँ चार अलग-अलग आकार दिए गए हैं और सभी में x के परित ये आकार घूम सकता है। इन्हें कीजिए। दो एक जैसे यानी सर्वासम समांतर चतुर्भुज खींचिए। एक समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी एक कागज पर तथा दूसरा समांतर चतुर्भुज A dash B dash C dash D dash एक पारदर्शक शीट यानी ट्रांसपेरेंट शीट पर। उनके विकर्णों के प्रतिच्छेद बिंदुओं को क्रमशः O और O dash से अंकित या व्यक्त कीजिए। आकृति चौदह दशमलव एक छह, पृष्ठ दो सौ नवासी। समांतर चतुर्भुजों को इस प्रकार रखिए कि ए डैश शीर्ष ए पर रहे, बी डैश शीर्ष बी पर रहे इत्यादि। इन आकारों में अब बिंदु ओ पर एक पिन को लगाइए। अब पारदर्शक शीट को दक्षिणावर्त दिशा में घुमाइए। एक पूरे चक्कर में पारदर्शक शीट पर बना आकार कागज पर बने आकार से कितनी बार संपाती होता है? इसमें Ghuran Sammiti का क्या क्रम है? वह बिंदु जहां हमने पिन लगाई है Ghuran ka Kendra है। इस स्थिति में यह विकर्णों का प्रतिच्छेद बिंदु है। आकृति चौदह दशमलव एक छह में दो समांतर चतुर्भुज दर्शाए गए हैं जिसमें घूर्णन की प्रक्रिया को समझाया गया है। प्रत्येक वस्तु या आकृति में क्रम एक की Ghuran Sammiti होती है, क्योंकि 360 डिग्री के घूर्णन के बाद अर्थात पूरे एक चक्कर के बाद वह अपनी प्रारंभिक स्थिति में आ जाता है। ऐसी स्थितियों में हमारी कोई रुचि नहीं होगी।
आपके परिवेश में अनेक ऐसे आकार हैं जिनमें Ghuran Sammiti होती है। आकृति चौदह दशमलव एक सात। उदाहरणार्थ, जब कुछ फलों को काटते हैं तो उनके अनुप्रस्थ काट यानी क्रॉस सेक्शन ऐसे आकारों के होते हैं जिनमें Ghuran Sammiti होती है। जब आप इन्हें देखेंगे तो आप आश्चर्यचकित हो सकते हैं। आकृति चौदह दशमलव एक सात एक। यहाँ एक कटा हुआ फल दिखाया गया है जिसका अनुप्रस्थ काट यानी क्रॉस सेक्शन Ghuran Sammiti दर्शाता है। ऐसे कई सड़क संकेत यानी रोड साइंस भी हैं जो Ghuran Sammiti प्रदर्शित करते हैं। अगली बार जब आप किसी व्यस्त सड़क पर घूमने निकलें तो ऐसे सड़क संकेतों को पहचानिए और उनकी Ghuran Sammiti के क्रमों को ज्ञात कीजिए। आकृति चौदह दशमलव एक सात दो। यहाँ एक सड़क संकेत दिखाया गया है जो Ghuran Sammiti प्रदर्शित करता है। आकृति चौदह दशमलव एक सात तीन में एक पहिया नजर आ रहा है और ये भी Ghuran Sammiti दिखाता है। Ghuran Sammiti के कुछ अन्य उदाहरणों के बारे में सोचिए। प्रत्येक स्थिति में निम्नलिखित की चर्चा कीजिए। एक, Ghuran ka Kendra. दो, Ghuran का कोण। तीन, घूर्णन किस दिशा में किया गया है। चार, Ghuran Sammiti का क्रम। प्रयास कीजिए। दी हुई आकृतियों के लिए X से अंकित बिंदु के परित Ghuran Sammiti का क्रम बताइए। आकृति चौदह दशमलव एक आठ। यहाँ आकृति चौदह दशमलव एक आठ में तीन अलग-अलग आकृतियां दी गई हैं जिनमें X से अंकित बिंदु के परित Ghuran Sammiti का क्रम बताना है। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की Ganit की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश, वाचन स्वर गौरव मारवा, तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.